हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू शेर स्टड़ीं स्कूल, तोड़े 13th मार्च 2019, हम निफ्टी का पोस्ट मार्कट अनलिसिस देख रहे हैं कल जो टार्गेट हमने निफ्टी में बताया था 11,336 का थर्ड टार्गेट वो थर्ड टार्गेट आज निफ्टी में अच्छी हुआ है जो फर्स टर्गेट कल दिया था वो फर्स टर्गेट अच्व करने के बाद सेकेंड टर्गेट और थें थर्ड टर्गेट 11,336 का आज मौनिंग में निफ्टी में अच्व हुआ है और साथ ही जो डिली चार्ट में भी टर्गेट हमने बताय था 11,345 और 11,350 के बीच में वो ट तर्गेट भी आज अची हुआ है और इसके लिए हम पहले अपना निफ्टी का हाँ प्री मर्केट अनलेसिस देखते हैं तूरी चार्ट को प्लाट करके यह फिपोनासी एक्स्टेंशन दिया है और इस फिपोनासी एक्स्टेंशन के हिसाफ से हामें अगला टार्गेट बनता है 11,211 का दूसरा टार्गेट बनता है 11,259 का और तीसरा टार्गेट बनता है 11,336 जो हमने रहे डाटे लाइन के दीख रही है हमें यह हमारा जो देली का 11,345 का जो रेलेबल है हुआ है सो 11,345 जो हमारा डेली चर्ट का टार्गेट लग रहा है यह डाटे लाइन जो है वो देली चर्ट का रिट्रेस्मेंट लेबल का टार्गेट है सो हम लोग आसपास उसके आ चुक है तो मेरे हिसाब से हम लोग यहां पर यह तो अगर उपर गये तो 11,345 यह 350 के आसपास रेजिस्टन्स टेस्ट करेंगे और वहां से नीची आना शुन करेंगे और यह आज का निफ्टी का ग्राफ है और इस ग्राफ में हम देख सते हैं यह अरली चार्ट है और यह डेली चार्ट है पहले हम आरली चार्ट में देखते हैं आज मॉनिंग में निफ्टी अराउंड 11,322 इस लेवल पे ओपन हुआ था और उस लेवल पे ओपन होने के बा और डेली चार्ट में भी जो 3.45 का टार्गेट हमने बताया था निफ्टी का एक्जैटली वो टार्गेट आज निफ्टी ने यहां पर आच चुक गया है 3.45 तो 3.50 के पीछ में निफ्टी रेजिस्टन्स ले सकता है यह आमने आज morning में प्री मर्कें अनुमंने बताया और हम देख सकते हैं ऐक्याज एक्जैट उस लेवल का रोडिस्टन्स लेकर और आज का निफ्टी का है था 11,350 का सो आज आज उस लेवल का रोडिस्टन्स लेकर आज निफ्टी उसके नीचे ग्लोज हुआ banana A daily free pre-market Nifty trading strategy morning 8.30 a.m. को अमरी website में update करते हैं